नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। एक बार फिर से स्वागत है बड़ी अपडेट के अंदर। दोस्तों, आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं ईपीएफओ में अपडेट करना चाहते हैं कि बैंक अकाउंट डिटेल्स यूनियन की मदद से झट से होगा का। दोस्तों, पूरी अपडेट क्या है हम इस वीडियो के अंदर आपको पूरे विस्तार से बताने वाले हैं। पर दोस्तों, उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा के चैनल को अभी के सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले। दोस्तों, इसमें आपको आने वाले तमाम वीडियो की जानकारी और नई नई अपडेट आपको इसी चैनल के ऊपर प्राप्त होते रहेंगे। तो जानने के लिए अभी कभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको पता चल सके इस जानकारी के बारे में। साथ ही जानते हैं पूरी अपडेट। यूएन के जरिए पीएफ अकाउंट होल्डर एक ही जगह अपने पेंशन फंड का डिटेल्स एक्सेस कर सकते हैं। वहीं अपने फीड से जुड़े सभी ट्रांजेक्शन भी नजर रख सकते हैं। इसके अलावा ईपीएफ खाते से जुड़े बैंक डिटेल को भी अपडेट कर सकते हैं। ईपीएफओ अपने सब्सक्राइब के कई सुविधाएं देता है। इसके सब्सक्राइब घर बैठे आसानी से अपने बैंक डिटेल्स अपने अपडेट या बदल सकते हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ डिजिटल सर्वे के तहत अकाउंट होल्डर को अपने कंटेंट इंफॉर्मेशन अपडेट करने की भी सुविधा देता है। इसके सर्वे का इस्तेमाल करने के लिए खाताधारक को पास यूनिवर्सल अकाउंट नंबर होना चाहिए। यूएन के जरिए पीएफ अकाउंट होल्डर्स के एक ही जगह अपने पेंशन फंड का डिटेल्स एक्सेस कर सकते हैं। वहीं अपने पीएफ से जुड़े सभी ट्रांजेक्शन भी नजर रख सकता है। इसके अलावा पीएफ खाते से जुड़े बैंक डिटेल्स को भी अपडेट कर सकते हैं। यूएएन की किसी भी जगह या ऑफिस गए बिना ईपीएफ अकाउंट होल्डर की जरूरतों के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन का काम कर सकता है। यदि आप अपने खाते के साथ अपनी बैंक डिटेल्स को ऑनलाइन अपडेट करना चाहते हैं तो ये दिए गए स्टेप फॉलो करें। अपने क्रेडेंशियल के साथ ईपीएफओ की आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करें। टॉप मेन्यू पर दिए गए मैनेज पर टैब टब पर क्लिक करें। ड्रॉप डाउन मेन्यू से केवाईसी का विकल्प चुनें। फिर डॉक्यूमेंट टाइप पर रूप में बैंक सेलेक्ट करें। नए बैंक खाते के साथ आईएफएससी कोड की जानकारी दर्ज करें। बैंक डिटेल अपडेट करने के बाद सेव पर क्लिक करें। अब केवाईसी पेंडिंग अप्रूवल सेक्शन में अपने अपडेटिंग डिटेल्स दिखाई देगा। अपने एम्प्लॉयर को जरूरी दस्तावेज दे। भारतीय स्टेट बैंक के ग्राहकों का वेरिफिकेशन बैंक द्वारा डिटेल्स तरीके से किया जाएगा। केवाईसी वेरीफाई पूर्ण होने के बाद आप सर्विस रिक्वेस्ट की स्थिति डिटेल्स अप्रूव्ड केवाईसी में बदलाव जाएंगे। यदि एम्प्लॉयर या एबीसीआई बैंक डिटेल्स की कंफर्मेशन करता है तो ईपीएफओ एक कंफर्मेशन मैसेज भेजेगा। आखिरकार दोस्तों, ये अपडेट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अभी चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों ऐसी और भी तमाम अपडेट और आपके लिए फायदेमंद जानकारी इसी चैनल के ऊपर प्राप्त होने वाली है। तो जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।